हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं SP Bakshi का Synonyms-Antonyms Part-41 और देखते हैं फर्स्ट वर्ड क्या है, नेफारियस। नेफारियस का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है जघन्य। वर्ड तो सुने होंगे, जघन्य अपराध करने वाले व्यक्ति, है ना, जघन्य काफ़ी दुष्ट, है ना, घृणित जिसको बोल सकते हैं, काफ़ी घृणित, तो जघन्य होता है इसका मतलब, नेफारियस का मतलब। इसका सिनोनिम है डिटेस्टेबल। डिटेस्टेबल का मतलब होता है घृणित। एट्रोसियस, एट्रोसियस का मतलब भी होता है घटिया से घटिया, है ना। फिर है हीनियस, हीनियस का मतलब होता है आपका जघन्य, सेम वर्ड होता है जघन्य, काफ़ी घृणित। अनलॉफुल, अनलॉफुल का मतलब होता है गैर कानूनी और फिर अनैतिक, अनैतिक, है ना, तो इसका सिनोनिम हो गया ये सारे। फिर इसका एंटोनिम है कमेंडेबल। कमेंडेबल का मतलब प्रशंसनीय होता है। वर्दी, वर्दी का मतलब भी उपयुक्त काम होता है ना, बिल्कुल गलत नहीं। फिर अपराइट, अपराइट का क्या मतलब होता है, तो सरल, सीधा, है ना, कोई टेढ़ा काम नहीं, कोई गलत काम नहीं। फिर इनऑफेंसिव, ऑफेंसिव का मतलब होता है आ, किसी को आ, मतलब अप्रिय चीज़ बोल देना, है ना, ऑफेंड कर देना, इसका उल्टा हो गया इनऑफेंसिव। इनऑफेंसिव का मतलब हो गया आपका आ, मतलब प्रिय काम, है ना, अप्रिय का जस्ट उल्टा हो गया प्रिय। ऑफेंड करना मतलब होता है अप्रिय चीज़ बोलना, किसी को घृणास्पद स्पष्ट बात बोल देना, है ना, घृणास्पद बात बोलना, तो ऑफेंसिव कहलाता है। उसका उल्टा हो गया इनऑफेंसिव, मतलब कोई अच्छा काम। फिर इसका देखिए नौसस है। नौसस का क्या मतलब होता है, तो नौसस का इसका मतलब होता है जैसे किसी को वोमिटिंग टाइप का लगता है ना, उल्टी जैसा, तो उसको बोलते हैं नौसस। तो इसका सिनोनिम हो गया अनसेवरी। अनसेवरी का मतलब हो गया अरुचिकर, है ना, जो बिल्कुल रुचिकर ना हो। फिर लोथसम, लोथसम का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है घृणित। फिर एबोमिनेबल, एबोमिनेबल का मतलब भी घृणित होता है। और रेपेलेंट, रेपेलेंट का मतलब भी घिनौना होता है। फिर इसका एंटोनिम हो गया कमेंडेबल। कमेंडेबल का मतलब प्रशंसनीय है। वर्दी, वर्दी का मतलब कोई उपयुक्त चीज़। बेनेवोलेंट, बेनेवोलेंट का मतलब परोपकारी चीज़। फिर इनऑफेंसिव, इनऑफेंसिव का मतलब भी प्रिय चीज़, है ना, काफ़ी रुचिकर चीज़। फिर नेटिव, नेटिव का क्या मतलब होता है, तो मूल, कोई मूल चीज़, मूलभूत चीज़, है ना, फंडामेंटल चीज़। तो नेटिव का मतलब मूल होता है, जैसे मूल निवासी बोलते हैं ना, तो इसका दोनों मतलब होता है, मूल और मूल निवासी दोनों होता है। तो इसका सिनोनिम हो गया ओरिजिनल। ओरिजिनल मतलब भी मूल, है ना, काफ़ी ओरिजिनल चीज़। वर्नाकुलर, वर्नाकुलर का मतलब भी होता है स्थानीय चीज़, है ना, खास करके स्थानीय भाषा को बोलते हैं वर्नाकुलर, है ना, वर्नाकुलर लैंग्वेज, स्थानीय भाषा, स्थानीय। फिर है इंडिजिनस। इंडिजिनस का मतलब भी होता है स्वदेशी, स्थानीय, ठीक है, स्वदेशी बना हुआ चीज़ जो रहता है उसको इंडिजिनस कहते हैं। फिर एब ओरिजिनल, एब ओरिजिनल का मतलब भी मूल होता है, मूल निवासी। और फिर आदिम जनजाति के बारे में आप लोग सुने होंगे, तो इसका मतलब भी आदिम होता है, है ना, आदिम और मूल दोनों का सेम मतलब होता है, एब ओरिजिनल। फिर इसका एंटोनिम है एलियन। एलियन का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब उदेश, विदेशी, है ना, विदेशी होता है। और फिर अजनबी चीज़ों को बोलते हैं एलियन। फिर है एक्सट्रेनुअस। एक्सट्रेनुअस का मतलब होता है आपका बाहरी चीज़। फिर एग्जॉटिक, एग्जॉटिक का मतलब होता है आ, को, कोई विदेशी वस्तु को बोलते हैं एग्जॉटिक, है ना। और इसका एक और मीनिंग होता है, एग्जॉटिक का एक और मतलब होता है आकर्षित, है ना, आकर्षक बोल सकते हैं इसको।
तो इसका दो मतलब हो गया, एग्जॉटिक मतलब कोई विदेशी वस्तु जो नेटिव का जस्ट उल्टा हो गया है ना, एंटोनिम हो गया। और एग्जॉटिक का दूसरा मतलब होता है आकर्षक। फिर है फॉरेन, फॉरेन का मतलब भी विदेश होता है, जानते हैं आप लोग। फिर है नेस्टी, नेस्टी का मतलब क्या होता है, तो बुरा, काफ़ी घिनौना, है ना, काफ़ी अप्रिय चीज़ों को बोलते हैं नेस्टी। फिर है सिनोनिम इसका ऑफेंसिव, ऑफेंसिव का मतलब भी होता है अप्रिय। फिर है डिफाइल्ड, डिफाइल्ड का मतलब होता है दूषित, दूषित कर देना, है ना, प्रदूषित कर देना। फिर है मैनेवल मेलेवोलेंट, मेलेवोलेंट का मतलब भी होता है बुरा, है ना, बुरा सोचने वाला व्यक्ति को बोलते हैं मेलेवोलेंट, जो आपके बारे में बिल्कुल शुभ चिंतक ना हो, अशुभ चिंतक हो, बुरा सोचता हो आपके बारे में, वैसे लोगों को मेलेवोलेंट बोलते हैं। फिर है मैलिग्नेंट, मैलिग्नेंट का मतलब होता है आपका घातक, काफ़ी हानिकारक चीज़ों को बोलते हैं मैलिग्नेंट, है ना। फिर इसका एंटोनिम है प्लीजिंग, प्लीजिंग का मतलब आकर्षक होता है। ग्रेटिफाइंग का मतलब होता है संतुष्ट करने वाला। बेनेवोलेंट का मतलब होता है शुभ चिंतक। फिर अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव का अट्रैक्टिव का मतलब होता है आकर्षक। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका नॉमिनल। तो नॉमिनल का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है मात्र, नाम मात्र का, सिर्फ नाम मात्र का चीज़ होना, है ना, तुच्छ होना, काफ़ी कम होना, बिल्कुल नाम मात्र का चीज़ होना। तो इसका सिनोनिम हो गया ट्रिफलिंग, ट्रिफलिंग का मतलब भी तुच्छ होता है, छोटा होता है। इनसब्सटेंशियल, इनसब्सटेंशियल का मतलब भी तुच्छ होता है। बेयर, बेयर का मतलब ही मात्र होता है ना, और भी मीनिंग होता है इसका, लेकिन इस सेंस में मात्र होता है, एकमात्र चीज़ है ना, तो बेयर होता है इसका मतलब। नेग्लिजिबल, नेग्लिजिबल का मतलब भी नगण्य होता है, काफ़ी छोटा। फिर इसका एंटोनिम हो गया सब्सटेंशियल, सब्सटेंशियल का मतलब होता है काफ़ी पर्याप्त मात्रा में होना, ठीक है। इसका बहुत सारे मीनिंग हम पहले भी बता चुके हैं अलग अलग, जैसे ठोस, मजबूत, ऐसे सेंस में भी सब्सटेंशियल लिया जाता है। फिर पर्याप्त के सेंस में यहाँ पर इसका एंटोनिम हो गया। फिर कंसिडरेबल, कंसिडरेबल का मतलब भी काफ़ी होता है, है ना, काफ़ी मात्रा में होना। फिर एक्सेसिव, एक्सेसिव का मतलब भी अधिक होता है। एग्जॉर्बिटेंट, एग्जॉर्बिटेंट का मतलब भी बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा चीज़ों को बोलते हैं एग्जॉर्बिटेंट। फिर चलिए रिकैप कर लेते हैं सारे वर्ड्स को आपके रिवीजन के लिए, और जल्दी जल्दी देखेंगे बिना मीनिंग का, मीनिंग तो सबका बता चुके हैं। तो क्या है ये नेफेरियस, नेफेरियस का सिनोनिम हो गया detestable, atrocious, heinous, unlawful. Nefarious का एंटोनिम हो गया कमेंडेबल, वर्दी, अपराइट, इनऑफेंसिव। फिर है नॉसस, नॉसस का सिनोनिम हो गया अनसेवरी, लोथसम, एबोमिनेबल, रिपेलेंट। फिर नॉसस का एंटोनिम हो गया कमेंडेबल, वर्दी, बेनेवोलेंट, इनऑफेंसिव। फिर है नेटिव, नेटिव का सिनोनिम हो गया ओरिजिनल, वर्नाकुलर, इंडिजिनस, एबोरिजिनल। फिर है नेटिव का antonym alien, extraneous, exotic, foreign. फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका नेस्टी, नेस्टी का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है ऑफेंसिव, डिफाइल्ड, मेलेवोलेंट, मैलिग्नेंट। फिर नेस्टी का एंटोनिम है प्लीजिंग, ग्रेटिफाइंग, बेनेवोलेंट, अट्रैक्टिव। फिर है नॉमिनल, नॉमिनल का सिनोनिम हो गया ट्रिफलिंग, इनसब्सटेंशियल, बेयर, नेग्लिजिबल। फिर है नॉमिनल का antonym substantial, considerable, excessive, exorbitant. तो चलिए आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.